मैं किसी नेता पर किसी पतादी कारी पर दोसा रोपन न करके अपनी बात कहना चाहता हूं कि जो अमीद जो भरोसे के साथ आममादी पार्टी कहम सदस्द से बने मुझे अब ऐसा लग रहा है कि हम ना तो उस अंतिम व्यक्ति जिसके लिए हम राजनीती में आए हूं के लिए पित होके काम करें उनके साथ न्याय कर पा रहे हैं ना तो और किसी कर पा रहे हैं अब ऐसे इस्तिति में मुझे लगता है कि शत्तिजगाड की भौईश्य बनाना है शत्तिजगाड के लोगों के लिए लड़ना है तो पुर्णर विचार करना चाहिए और इसलिए मैं लग इसके अलावा फिर से कहना चाहूंगा कि जिस तरह से कॉंग्रेस पार्टी के खिलाब आवाज उठाके आमादी पार्टी अस्तित्में आया आज कहीं न कहीं इंडिया गड़बंधन में सामिल आमादी पार्टी है और वही वज़ा है कि विधान सभा चुनाव में जो अच आज तो सिर्फ हम इस्थी पा दे रहा है बाकी आगे का निडाय लेंगे आगे का जो भी तै करेंगे सब मिलके करेंगे हमारे कार करताओं से बात्चीत करेंगे प्रात्मिक शजल से अभी पार्टी में जाने गोई तो मैं और कि हम हमारे जाल करदों से बात जीत करेंगी हमारे पिदादीकारी साती है Hey Can दे़ हैं सबसे बात जीत करके आगे फिर से सो सकता है दो जिष घुर थे मादम चैशा नहांहें हम आपको दरूर बता हैं लेकिन हाँ 36 गर के लोगों की लड़ाइं हम जब तक जिंदा है लड़ते रहेंगे अभी तो जो सामने हम दिक रहें ? बजिदने हमाँ हमारे साथी है दीरेजी है और भी है बागी और हमारे साथी पुना इते कारी एक एक संन्हे है अभी जा कहीं ने रहे कफी लोग है कंप लगत रहा है जा है कि प्रदेद में जो पर दो कि अधिक्ति के लड़ाई लड़ने के लाने के लिए उची आप भूंते हैं लोग यहीं कि प्रदेशं लुक्ति लें अभी में उस्ट्राइव पर दॉलक्ति हैं हम पर जिगने शुक रूप धुद लड़ है अभी तब बेज रहा है है पार्टी छोड़ने या कही जाने क्या है अभी मीडिया में कही जरा से बाते बुड़ रहे हैं तो हमने कहा साव इस परस्ट कहे दिया कि हम किसी पार्टी में भी नहीं जा रहे हैं बस यह है कि हम पद से और चाकपत्र देरें मैं जैसा कि मैंने कहा कि हम कारिकर्टाओं से पतादीकारी से बातचीत करके आभी करने लेंगे सबी लोगों से बातचीत करेंगें बातचीत करास्ता कभी खतम नहीं होता देखे पूरे परदेश में और देखे पूरे प्रदेश में और आपके साने मीडियाक्स सामने भी हम लगातार कहते रहें कि हम 36 गड़ के 90 सीटों में मजबूति से लड़ेंगे लेकिन सायद आपने दिखा होगे कि हम पूरे नहीं लड़ पाए कही न कहीं जो भरोसा हमने 36 गड़ के लोगों के बीच जाके कहा कि हम 90 सीटों में लड़ेंगे मजबूति से लड़ेंगे भरोसा तूटा तो हम नहीं चाहते हम 36 गड़ के लोग हैं यहां के माटी पुत्र हैं तो 36 गड़ के लोगों के साथ अन्याय हमनी बर्दास में करेंगे उनके साथ दोखा बर्दास में करेंगे वजह जो बिखेत्रे दर्वगर बना रहे हैं अभी आगे तरह करेंगे तिक लाएंगी वज़ा क्या माई जाहिए अधि पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ने इस्तिफा दे दिया है और बड़े खावर आपको बता रहे हैं पार्टी से कई पदाधिकारियों ने भी को मल इस्तिफा दिया है आमाधी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष कोमल उपेंडी ने पार्टी से इस्तिफा दे दिया और छै पार्टी पताधिकारियों ने भी पार्टी छोड़ दी है बीजेपी में शामिल हो सकते हैं ये कहा जा रहा है सुत्रों के अवाले से जानकारी मिले लेकिन अभी कोई पुकता जानकारी इस पर नहीं आई है पार्टी की तरफ से आधिकारी तोर पर कुछ नहीं कहा गया है नहीं नेताओं की तरफ से कुछ कहा गया है पताधिकारियो से इस्तिफा दे दिया है छे पार्टी पदाधिकारियों ने भी पार्टी छोड़ दी है बीजेपी में शामिल हो सकते हैं कहा जा रहा है नेकिन अभी इस पर कोई पुक्ता जानकारी नहीं मिली है बागावती सुर चुनाओ के ठीक पहले लोकसभा चुनाओ आने वाले समय में जिसको लेकर लगातार बीजेपी रणनीत तयार कर रही है तो दूसरी तरफ विपक्ष में हल चल और आमाद्मी पार्टी के प्रदीश अध्यक्ष का इस्तिफा बहुत बड़ा जटका आमाद्म करने को मिलता तो जिस पार्टी की खिलाब हम आवाज बुलंद करके अस्तितु में आए उसी पार्टी के साथ बैट के बात करके हम यदि छत्ति दिगार मद्य प्रदेश जैसे और राज्यों में चुनाओ नहीं लड़ रहे हैं तो यह दुर्भाग्य है हम छत्तिगर की ज और आगे आने वाले समय में और भी इस्तिपे का करम है वो जारी रह सकता है और अभी किसी पार्टी में जाने से इंकार कर रहे हैं लेकिन सूतर ये भी बता रहे हैं कि बीजेपी हो सकता है कि आने वाले समय में ये जोईन कर सके लेकिन देखना होगा कि ये खुद की पार् कोमल हुपेंडी ने आमादमी पार्टी के लिए किसी जटके सिकम नहीं और आने वाले समय में लोक सभा चुनाओ उसके पहले कोमल हुपेंडी ने इस्तिफा दे दिया है तो कोमल हुपेंडी के साथ साथ छे पार्टी पदाधिकारी ने भी इस्तिफा दिया है और सबसे बड सामने आ रहा है और दूसरा अरचन ने आ रही थी खोलका रामादी पार्टी सामने नहीं आ पाई पिछले चुनाओं में और इस तरह की समस्याएं आने वाले समय में भविश्य में ना हो किसी और पार्टी की वजह से लुकसान या खाम्याजा ना भुगतना पड़े इसकी व जिस तरीके से कोमल हुपेंडी ने इस सिफा दे दिया और वो भी लोगसभा चुनाओं आने वाले समय में सिर्फ पर है लेकिन उससे पहले बहुत बड़ा जटका आमादी पार्टी को कैसे देखा जाए बिलकुल आमादमी पार्टी 36 गड़ में अपनी जमीन तलास्टी रही थी और जमीन तलाशते तलाशते उसके पैरों से जमीन खिसक गई है दरसल 36 गड़ में आमादमी पार्टी जो है सभी 90 सीटों पर इसने चुनाओ लड़ा था प्रदेश अध्यश कोमाल उपेंडी थे लगातार 5 साल से आपर जुड़े वे थे और कड़ी मेहनत कर रहे थे आज जब कोमाल उपेंडी ने इस्तिफा दिया तो इस इस्तिफे का कारण सबसे बड़ा कारण बताया इंडी गटबंधन के साथ जुड़ना है और उनका मानना था कि 36 गड़ में आमादमी पार्टी का जो खराप्रदर्शन रहा है इसकी एक मात्र वज़ा इंडी गटबंधन के साथ जुड़ना जिस कांगरेस के साथ उनका मानना है कि वो लड़ रहे थे उस कांगरेस के साथ गड़ बंधन में शामिल होने के वज़ा से 36 गड़ में उनको बड़ा नुकसान हुआ है तो कॉमाल उपेंडी जो प्रदेश अध्यक्ष है सरकारी नौकरी छोड़ कर कॉमाल उपेंडी आम आदमी पार्टी में जुड़े थे और आम आदमी पार्टी को इस्टेबलिश करनी की कोशिश 36 गड़ में कर रहे थे उनके साथ 6 और बड़े पदादिकारियों ने इस्टिफा दे दिया है और सबसे बड़ा कारण यहीं बताया है कि इंड़ी गड़ बंदन में आम आदमी पार्टी को की शामिल हुई है और 36 गड़ की 90 सीटों पर विधान सबाचनाव में उनको इसका बड़ा नुकसान हुआ है इस नुकसान की वज़े से वो आहत है और इस आहत होकर उन्होंने इस्तिफे का फैसला किया पार्टी की प्रात्मिक सदसता से कोमालुपेंडी और उनके साथ 6 बड़े पदादिकारियों ने इस्तिफा दे दिया है उनका कहना है कि वो अभी फिलाल किसी पार्टी में नहीं जा रहा है लेकिन क्योंकि कड़ी मेहनत उन्होंने की थी पूरे 90 सीटों पर लेकिन जो परिणाम आ है वो परिणाम उनकी उमीद के मताबिक नहीं है और इस हार का सबसे पड़ा कारण इंडी गड़ बंदन के साथ जुड़ना है जिस कांगरिस के खलापों का मानना है कि वो लगातार लड़ाई लड़ रहे थे उस कांगरिस के साथ गड़ बंदन में शामिल होने के वज़ा से 36 गड़ में उनको खराब परिणाम मिले है और इससे निराश और नाराज होकर पार्टी के दिगजो को आला कमान को उन्होंने अपना इस्तिफा सौब दिया है तो पार्टी आम आदमी पार्टी को बड़ा जटका है बलकी बड़ा जटका क्या कहा जाए एक तरीके से 36 गड़ में पूरी तरह से बिखर गई है आम आदमी पार्टी क्योंकि कोमाल उपेंडी बहुत पुराने नेता थे और शुरुवाती दिनों से जुड़े हुए थे और प्रदेश अध्यक्ष थे ऐसे में इतने बड़े निता का अगर लोग सबाचुनाओं के पहले इस्तिफा हो जाता है तो पार्टी के पास कुछ बसता नहीं है बिल्कुल राजीव चक्रवाती हमारे साथ जुड़ गए है बीजिपी के प्रवक्ता विशेग जी में वापस से आपके पास आऊंगी राजीव जीज आपको तो ये पता चल ही गया होगा आमादनी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष कोमा लूपेंडी ने इस्तिफा दे दिया है पार्टी से और वज़ा इंडी गठ बंदन को ठहराया है क्या कहेंगे प्रतिक्रिया आपकी इस पर देखिए भानूमती का कुनबा था आमादनी पार्टी जिन लोगों को कॉंग्रेस में बहुत स्थान नहीं मिल रहा था वे लोग इस पार्टी में थे शरणा स्थली बनी हुई थी और आमादनी पार्टी के अंदर एक वहाप हो थे कि यहां पर प्रदेश में जब कॉंग्रेस के सरकार थी वह इंडी गठ बंदन के साथ वो बैठे हुए थे तो वो तैनी कार पार्टी की कॉंग्रेस सरकार का विरोध करें की पक्ष करें और आश्टी मुद्दे पर भी यहां के स्थानी नेताओं का बहुत सारा विरोधा भास था तो जब वही होता है कि भानुमती का कुनबा गिर गया ताश के पत्ते धाराशाई हो गए और कोमल ह लहुपेंडी जी आदिवासी समाज से आते थे और थापना के समय से जोड़े वे थे उनका इस्तिफा यह दिखलाता है आम आदनी पार्टी की स्थिती चटिजगर में बहुत खराब हो गई है और नीचिवेस तर पर भी खराब हुई है जो उन्होंने काई गठित की थी त खबरे तो यही है कि बीजेपी नेक्स्टेप बीजेपी की ओर हो सकता है कोमल उपेंडी का जाएगा कि इनने लिया जाएगा उसकी ओर से कोई ऐसी जानकारी नहीं है लेकिन यह एक हताशा दिखलाई देती है आमादी पार्टी के बड़े लीडर्शिप के अंदर बहुत शुक्रिया राजीव जी साथ जुड़ने के लिए अपनी बात रखनी के लिए लगतार अभिशेग जी भी हमारे साज जुड़े हुए अभिशेग जी सवाल यह है कि अब अगला स्टेप क्या होगा कोमल उपेंडी का क्या आपको लगता है क्योंकि इंडी गठ बं इंडी जो कि आप पार्टी को संभाल रहे थे और एक पॉलिटिकल व्यक्ति हैं च्छे बड़े पदादिकारियों ने इस्तिफा दिया है तो कुछ सोच समझ कर इस्तिफा दिया होगा और अपने भविश्य की रणनीती को अपने भविश्य की योजनाओं को ध्यान में रहे हैं आम तोर पर यह एक तरीके की प्रक्रिया होती है कहा जाए सिष्टाचार या कहा जाए कि एक रूटीन सी प्रोसेस होती है जब भी कोई इस्तिफा देता है तो इस बात का जिक्र नहीं करता कि वो दूसरी पार्टी में जा रहा है फिलाल उनका कहना थे किसी इसके खिलाफ थी और इंडी गड़ बंदन में क्योंकि कॉंग्रेस के साथ उनकी आप पार्टी की दिगजों ने शामिल होने का फैसला किया और इसका नुकसान अगला कदम क्या होगा क्योंकि अभी कुछ भी कहने से वो बचते नजर आ रहे हैं बहुत शुक्रिया अभिशेक साथ में जुनने के लिए